Hello everyone, welcome back on my channel Nutan online study. तो आज हमारा part 3 चल रहा है lesson plan का। हमने पार्ट फर्स्ट में हमने lesson plan के बारे में definition, इंट्रोडक्शन देख लिया है, principles भी देख लिया है। part 2 में हमने needs and importance of lesson plan और advantages, benefits of lesson plan हमने part 2 में देख लिया। part 3 में हम देखने वाले हैं harbartian approach क्या है रिगार्डिंग lesson plan. ठीक है, इसके जितने भी पॉइंट्स हैं हम उसको आज वन बाय वन कवर करेंगे। ठीक है, अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरा चैनल सब्सक्राइब ज़रूर करें, क्योंकि मेरे इस चैनल पर आपको बीएड रिलेटेड वीडियो तो मिलती ही है, एज वेल एज आपको पीडीएफ भी मिल जाएगा। अगर आपको पीडीएफ चाहिए, आपको करना क्या है, केवल आपको कमेंट सेक्शन में मुझे कमेंट करना है, आपको इसका पीडीएफ भी मिल जाएगा। ठीक है, तो मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। ठीक है, तो अभी चलते हैं, देख लेते हैं कि क्या है ये harbartian approach. आप यहाँ पे देख सकते हैं इसके 6 पॉइंट्स आप, अ, यहाँ पे देख सकते हैं, preparation, presentation, comparison, generalization, application और लास्ट है recapitulation. ठीक है, ये वन बाय वन हम पढ़ेंगे कि harbartian approach के ये जो स्टेप्स हैं lesson plan बनाने के वो क्या है। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। देखिए यहाँ पे harbartian approach फर्स्ट पॉइंट क्या है। फर्स्ट पॉइंट यहाँ पे आप देख सकते हैं preparation. ठीक है, preparation क्या है? Preparation means preparing the student, मतलब preparation का मतलब होता है बच्चों को प्रिपेयर करना नई नॉलेज के लिए और नए एक्सपीरियंस के लिए। ये किस तरीके से है, जैसे एग्जाम्पल बताया गया है, जैसे कि एक गुड फार्मर जो कि अपना जो ज़मीन है उसको क्या करता है, इरिगेट करता है बिफोर कोई भी सीड उसमें डालने के लिए। जो एक फार्मर होता है क्या करता है, सबसे पहले अगर बीज डालनी होती है लैंड पर, ज़मीन पर, उसके पहले वो क्या करता है, वहाँ पे इरिगेटिंग करता है, ताकि उसमें जो बीज बाद में डाले वो अच्छी तरीके से क्या हो सके, अ, पैदा हो सके, प्लांट हो सके। ठीक है, तो उसी तरीके से एग्जाम्पल बताया गया है। अब आगे जो preparation के अंदर पॉइंट्स हैं, ये इसके अंदर के पॉइंट्स आप देख सकते हैं। फर्स्ट है प्रीवियस नॉलेज टेस्टिंग। तो यहाँ पे टीचर क्या करती है, जैसे कि यहाँ पे एग्जाम्पल बताया गया, पहले सीड को प्लांट करने से पहले इरिगेटिंग किया जाता है, वैसे ही बच्चों को पढ़ाने से पहले बच्चे की प्रीवियस नॉलेज को चेक किया जाता है कि बच्चे कितना जानते हैं, कोई टॉपिक से रिलेटेड बच्चे के पास कितना ज्ञान है। ठीक है, अगर फॉर एग्जांपल अगर हम बच्चों को सेल्स के बारे में पढ़ा रहे हैं, ठीक है, तो अगर, अ, सेल्स के बारे में हम पढ़ा रहे हैं एनिमल सेल, इसका सेल, उसका सेल। तो सबसे पहले बच्चों को ये बात पता होनी चाहिए कि सेल होते क्या हैं, अदरवाइज़ उसके बगैर बाकी का कोई चीज़ पढ़ाना यूज़लेस हो जाता है। तो इसीलिए सबसे पहले टीचर को क्या करना चाहिए, कोई चीज़ बच्चे कितना जानते हैं उसके बारे में कितनी नॉलेज है वो पहले टीचर को जानना ज़रूरी है। ठीक है, यहाँ पे देखिए इट इन्वॉल्व्स टेस्टिंग और असेसिंग द प्रीवियस नॉलेज। यहाँ पे क्या होता यहाँ पे क्या होता है कि टीचर क्या करती है कि देखती है बच्चे कितना जानते हैं ऑलरेडी उस टॉपिक के रिगार्डिंग। अब हर्बर्ट क्या कॉल्स इट अपर्सेटिव मासेस। हर्बर्ट ने इसे क्या कहा है, अपर्सेटिव मासेस। प्रीवियस नॉलेज कैसे टेस्ट किया जाता है बच्चे से क्वेश्चंस करके। टीचर क्या करती है, बच्चों से जानने के लिए क्वेश्चन करती है। ठीक है, तो टीचर पहले इसको बच्चों को स्टोरी सुना सकती है, उसके बाद क्या कर सकती है, कोई टॉपिक पे डिस्कस कर सकती है, कोई एड यूज़ कर सकती है, ब्लैक बोर्ड यूज़ कर सकती है। ठीक है, क्वेश्चनिंग के दौरान टीचर ये सब चीज़ें यूज़ कर सकती है, फ्लैश कार्ड यूज़ करती है, छोटा मोटा एक्सपेरिमेंट करके, डेमोन्स्ट्रेशन करके प्रीवियस नॉलेज बच्चे का जान सकती है। ठीक है, इसके बाद सेकंड आता है, उसमें आप देख सकते हैं बी पॉइंट है अनाउंसमेंट ऑफ द टॉपिक। इसके बाद ही तो जो हम lesson plan बनाते हैं उस पर भी हमारा हम क्या करते हैं, पहले टीचर से बच्चों से क्वेश्चन पूछते हैं, उसके बाद जब टीचर बच्चों ने बता दिया, बच्चे हमको पता चल गया कि बच्चे के इतना ज़्यादा जानते हैं उसके बारे में, बाद में हम लोग क्या करते हैं अपना टॉपिक अनाउंस कर देते हैं कि आज मैं आपको ये पढ़ाने वाली हूँ, today I am going to teach you topic soil. अगर सॉइल का पढ़ा रहे हैं यहाँ पे फॉर एग्जांपल बताया गया। चलिए सेकंड पॉइंट देख लेते हैं। सेकंड पॉइंट है harbartian approach का। सेकंड पॉइंट आता है यहाँ पे presentation. presentation क्या है पता ही होगा, प्रेजेंट किया जाता है अपना टॉपिक सिस्टमेटिक तरीके से बच्चों के सामने प्रेजेंट किया जाता है, जिसमें कि टीचर अप्रोप्रिएट मेथड यूज़ करती है। जैसे कि टीचर कोई भी मेथड यूज़ कर सकती है जिसमें story telling, discussion method, question answer method, explanation method, narration, description, demonstration, exposition, analysing, inductive, deductive, play way method, कोई भी अच्छा सा एक मेथड टीचर यूज़ करके बच्चों को पढ़ा सकती है। साथ ही साथ टीचर उसमें और teaching एड, मॉडल्स, ये सब चीज़ें यूज़ करती है अपने presentation को अफेक्टिवली बच्चों तक पहुंचाने के लिए। ठीक है, थर्ड है एसोसिएशन एंड comparison. यहाँ पे क्या होता है कि टीचर यूज़ करती है ऑडियो विजुअल एड और examples to compare one new fact with old ones. Teacher जैसे बच्चे को कुछ थोड़े बहुत नॉलेज है, ठीक है, फॉर एग्जांपल अगर हमने देखा कोई एग्जांपल, अगर टीचर बच्चों को पढ़ा रही है फोटोसिंथेसिस के बारे में, ठीक है, तो टीचर बच्चों के जो ओल्ड नॉलेज है जिसमें हम टीचर को बच्चों को पढ़ाई थी लीफ के बारे में, लीफ ग्रीन क्यों होता है, या तो ये ऐसा थोड़ा बहुत टॉपिक जो बच्चों को ऑलरेडी पता है, तो क्या करती है टीचर उसके साथ कंपेयर करके नए वाले जो जो बच्चों को टॉपिक, नया जो टॉपिक पढ़ा रही है उसके साथ कंपेयर करके कोई चीज़ें समझाती है। इससे क्या होता है बच्चे भी कोई चीज़ आसानी के साथ समझ जाते हैं। ठीक है, अच्छा, फोर्थ है, अच्छा फोर्थ है generalization. generalization क्या होता है? इसका मतलब होता है जनरल लॉ, प्रिंसिपल, फॉर्मूला और कंक्लूजन ऑफ लेसन, ठीक है। एसोसिएशन और comparison के बाद दोज कंक्लूजन आर फ्रेम्ड, जो कंक्लूजन निकलता है उसे क्या कहते हैं? generalization, ठीक है। This conclusion differ for each teaching points of lesson. तो ये कंक्लूजन डिफर करता है हर एक टॉपिक पर, हर एक लेसन पर। Teaching should be helpful in finding out a certain conclusion. अब teaching टीचर पढ़ा रही तो लास्ट में कुछ कंक्लूजन तो निकलना चाहिए, ठीक है। और if conclusion are drawn by student then it's good. अगर कंक्लूजन है, अगर वो स्टूडेंट्स के द्वारा ही निकाल लिया जाए तो ज़्यादा बेटर होता है। Otherwise the teacher should help them to complete it. अगर बच्चे नहीं कंक्लूजन निकाल पाते, लास्ट में सार नहीं निकाल पाते, तो फिर टीचर उस बच्चे को हेल्प करती है, गाइड करती है, ठीक है। अच्छा, आगे देख लेते हैं application, फिफ्थ नंबर है। तो इसका बेसिकली एम क्या होता है? The aim of this step is to apply the principle framed by students to solve particular problem. तो बच्चे के लिए जो क्वेश्चंस होते हैं, जो फ्रेम किए होते हैं, principles apply by the student to solve कोई एक, कोई एक प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए, ठीक है।
Till then, bye bye and take care.
This steps help in fixing knowledge in the students mind. तो इससे क्या होता है कि बच्चे के जो दिमाग में जो भी प्रॉब्लम्स हैं वो उसको, अ, फिक्स करने में हेल्प होती है। The teacher tells the student to solve particular problem given in the class. और टीचर बच्चे को कोई एक प्रॉब्लम दे देती है, उसको सॉल्व करने के लिए बोलती है। For example in social studies the making of model, जैसे फॉर एग्जाम्पल टीचर सोशल स्टडी में मॉडल बनाना या तो मैप बनाना, चार्ट बनाना, डायग्राम बनाना, ग्राफ बनाना, मटेरियल को प्रेजेंट करना, ठीक है, साइन के थ्रू, ये सभी चीज़ अब application के अंडर आते हैं। अच्छा, लास्ट है हमारा recapitulation. Recapitulation क्या है? Recapitulation का मतलब होता है रिवीजन करना या नॉलेज का रिपीटेशन करना। तो ये लास्ट में किया जाता है लेसन के एंड पॉइंट पर। जैसे टीचर recapitulation में बच्चे को, बच्चे का पूरा ज्ञान जानने की कि बच्चे ने कितना, बच्चे को कितना समझ में आया, कितनी अंडरस्टैंडिंग है, ठीक है, कितना समझे बच्चे, वो सब जानने के लिए टीचर क्या करती है, बच्चे से क्वेश्चन पूछती है, ठीक है। According to Herbart, recapitulation is an important part of the lesson. तो हर्बर्ट क्या कहते हैं कि जो recapitulation है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट पार्ट है लेसन का। और साइकोलॉजी के अकॉर्डिंग क्या है कि recapitulation help in retaining the knowledge into subconscious mind. कि जो recapitulation है वो क्या हेल्प करता है कि जो भी नॉलेज है उसको सबकॉन्शियस माइंड में पहुंचाने तक मदद करता है। In reality students acquire knowledge about the lesson in the classroom. In recapitulation they have to repeat that knowledge. और recapitulation में क्या होता है, जो नॉलेज बच्चों को मिली है उसको रिपीट करना, र-, कर, जो टीचर कराती है तो इससे क्या होता है कि बच्चे कोई भी नॉलेज को आसानी के साथ समझ में आ जाता है, उनके सबकॉन्शियस माइंड में वो बात, वो नॉलेज पहुंच जाती है, तो वो बच्चे को कोई भी चीज़ अंडरस्टैंड आसानी से कर लेते हैं, ठीक है। तो ये recapitulation था। ये छः पॉइंट है, किसने दिया था? हर्बर्ट ने दिया था। इसी के कहते हैं Herbart approach of lesson planning, ठीक है। part 3 था हमारा, और तीनों आपको part first, part second, part third आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, ठीक है। मेरा चैनल अगर आपको आज की वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो आप मेरे चैनल को make sure like share subscribe करना बिल्कुल मत भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट, नेक्स्ट वीडियो में with another B related topic. Till then bye and take care.